स्टूडेंट्स 39 लाख रुपीज अभी तक हाईएस्ट प्लेसमेंट है इस कॉलेज का, धीरूभाई अंबानी का। और इसका एवरेज प्लेसमेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, 11 लाख रुपया पर ईयर इसका एवरेज प्लेसमेंट है। वाह my dear students, आप मुझे दिल से ढूंढ रहे थे और मैं आपके सामने आ गया। मैं mithilesh sir आपको educationji में स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट्स, मैं आपको बहुत ही धन्यवाद करना चाहता हूं क्योंकि आप हमारे वीडियो को लाइक कर रहे हैं और जो भी हमारे स्टूडेंट्स कांटेक्ट कर रहे हैं हमसे वो पूरी तरह सेटिस्फाइड हो रहे हैं। तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही धन्यवाद कहना चाहता हूं और आशा करता हूं कि मैं आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा और आपको टोटल एडमिशन कॉलेज में जितने भी कॉलेज में आप चाहोगे उसका पूरा इन्फॉर्मेशन हमारे एक्सपर्ट से जान सकते हो। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं धीरूभाई अंबानी इंस्टीट्यूट। हाँ, ये गांधीनगर गुजरात में है। Dhirubhai Ambani institute of information and communication technology, ये आईसीटी, ये मेनली फोकस करते हैं कम्युनिकेशन पे। तो ये इस कॉलेज के बारे में आप लोग बहुत डिमांड करते थे, इसीलिए मैं आपको इस कॉलेज के बारे में पूरा बताऊंगा इस वीडियो में। इस कॉलेज का फीस क्या है, एडमिशन प्रोसीजर क्या है, क्या मेरा रैंक रहेगा तो एक्सपेक्टेड है कि मेरा एडमिशन इस कॉलेज में हो जाएगा, तो इस कॉलेज का लाइफ कैसा रहेगा, अगर मैं एडमिशन लेता हूं तो क्या वर्थ रहेगा कि नहीं रहेगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। सबसे पहले बात करते हैं इसके स्टेट्स के बारे में। तो ये 2001 का कॉलेज है। एस्टेब्लिशमेंट कितने का है? 2001 का। और इसके जो चेयरपर्सन है वो अनिल अंबानी जी है। हाँ, ये मुकेश अंबानी जी के ब्रदर हुए तो उनका कॉलेज है, चेयरपर्सन वही हुए। ये धीरू भाई सर के नाम से कॉलेज बना हुआ है, एस्टेब्लिश्ड हुआ है। तो इस चीज़ को आप ये समझ लो कि क्वालिटी एकदम एक्सेलेंस लेवल पे होगा, टॉप लेवल पे क्वालिटी है कॉलेज का। यस, तो बात करते हैं कि सर इसका क्या एडमिशन प्रोसीजर है। इसका जो स्टूडेंट्स एडमिशन होगा वो जेईई मेन के रैंक पे होगा। जो ऑल इंडिया के जो सीट्स मिलते हैं वो जेईई मेन के रैंक पे मिलते हैं। आपको जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का 15 सितंबर से पहले फॉर्म को अप्लाई कर लेना है और आपको 1200 रुपीज़ कॉस्ट लगेगा फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। इसमें सबसे पहले देखते हैं कि सबसे पहले ऑल इंडिया कोटा का एक सीट है जिसमें लगभग 135 सीट है। कितने हैं? 135 सीट है। उसके बाद गुजरात स्टेट का भी कोटा है, उसमें लगभग 195 सीट है। उसके बाद 10% लगभग सीटें किसकी है? एनआरआई कोटा के थ्रू भी एडमिशन मिलते हैं। तो तीन तरह से इसमें एडमिशन तीन लोगों को मिलते हैं। पहला हो गया जो ऑल इंडिया का कोटा, उसमें एडमिशन कैसे मिलेगा? जेईई मेन के रैंक पे मिलेगा। तो सर आप पूछ सकते हो कितने रैंक लाएंगे तो सर मेरा एडमिशन हो जाएगा। स्टूडेंट आपको Maximum 40 to 50,000 all India rank होना चाहिए। इसका मतलब मान लो आपका परसेंटाइल होना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा 95 96। अगर आपका इतना परसेंटाइल है इस कॉलेज के लिए अप्लाई कर सकते हो। थोड़ा कम भी है तो अप्लाई करो ताकि देखो कि मेरा कहाँ पोजीशन बन रहा है। अगर इसमें बात करें कोर्सेज के तो इसमें बीटेक के कोर्सेज है, एमटेक के कोर्सेज है और एमएसए के भी है। अगर बीटेक की बात करें तो बीटेक में आपको कोर्सेज मिलेंगे ICT, information and communication technology. ये बहुत कम जगह मिलते हैं कोर्सेज, इस कोर्स का भी बहुत अच्छा डिमांड है। अभी कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी बहुत आगे चल रहा है और आप जानते हो कि जियो जो है वो फाइव जी भी लाने वाला है। ये जो कोर्स है उसका अच्छा डिमांड है। उसके बाद जो सेकेंड कोर्स है बीटेक में ही, वो है BTech in ICT computational science. हाँ, कंप्यूटेशनल साइंस का भी इसमें है कोर्स। जो थर्ड कोर्स है वो है BTech in computing and mathematics. ये तीन कोर्सेज ही आपको बीटेक में मिलेगा। यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, सिविल इस तरह का कोई भी कोर्स बीटेक में अवेलेबल नहीं है। वैसे ही सिमिलर एमटेक में भी स्पेशलाइजेशन है। अगर एमटेक में स्टूडेंट्स को एडमिशन चाहिए तो गेट में आपको अच्छा स्कोर करना पड़ेगा। अगर धीरूभाई अंबानी कॉलेज के जो अगर फैसिलिटीज़ की बात करें तो आपका वेल एस्टेब्लिश्ड लैब्स है, वर्कशॉप सारे के सारे मॉडर्न है, जितने भी आपको प्रैक्टिकल्स के लिए आपको इक्विपमेंट चाहिए वो टोटली अवेलेबल है लैब के अंदर। ये आपके वेबसाइट पे भी मेंशन है और हमने कोयरा पे सर्च किया और स्टूडेंट से भी अगर हमने बात किया तो वो बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फाइड है। किसी भी इंस्ट्रूमेंट का, किसी भी अपरेटस की कमी कॉलेज में नहीं है। अगर बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स के सोशल लाइफ के कि अगर आप वहाँ पे स्टडी करोगे तो कैसा मजा आएगा, क्या क्या वहाँ पे अवेलेबल है, तो स्टूडेंट्स आपके लिए लगभग हर तरह के सोसाइटीज़ अवेलेबल है। चाहे आप चाहे तो रिसर्च में आप लेना चाहते हो तो रिसर्च के सोसाइटीज़ अवेलेबल है, उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। उसके बाद आपको अगर मान लेते स्टडी में है तो स्टडी के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हो। आपको इंटरेस्ट म्यूजिक में है तो उसके भी क्लब्स एंड सोसाइटीज़ है, डांस के लिए भी है, आपको जो इंटरेस्ट है वो हर तरह के सोसाइटीज़ अवेलेबल है। हाँ, मैंने एक भी एक और भी नोटिस किया कि इसमें स्टूडेंट्स स्टडी के लिए भी अपने अपने ग्रुप बना रखे हैं कि हाँ हम लोग मिलके इतना स्टडी करेंगे, हम लोग इस प्रोजेक्ट पे वर्क करेंगे। अगर ओवरऑल देखा जाए तो इसमें अच्छा एनवायरनमेंट है, आप इंजॉय करके पढ़ाई भी बहुत अच्छे से कर सकते हो कॉलेज में। एक्स्ट्रा करिकुलम की बात किया जाए तो आपको रेगुलर इवेंट्स होते रहते हैं। आई फेस्ट एक इसका टेक्निकल इवेंट है जो हर साल आपको कॉलेज में होता है। उसके बाद स्टूडेंट्स के लिए स्टेज परफॉर्मेंस का भी ऑप्शन है, आप स्टेज पे आके कुछ परफॉर्म करोगे तो उससे क्या होता है कि जो कम्युनिकेशन स्किल्स है और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में जो स्टूडेंट पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। समझ रहे हो स्टूडेंट्स? हाँ, अब आते हैं आपका फेवरेट पसंदीदा चीज़ कि सर प्लेसमेंट कैसा है कॉलेज का, कितना प्लेसमेंट गया हुआ है। स्टूडेंट्स 39 लाख रुपीज अभी तक हाईएस्ट प्लेसमेंट है इस कॉलेज का, धीरूभाई अंबानी का।
और इसका एवरेज प्लेसमेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ग्यारह लाख रुपया पर ईयर इसका एवरेज प्लेसमेंट है। तो अगर बात करें कि सर इसमें अगर ग्यारह लाख रुपया मिल रहा है, ये तो एवरेज प्लेसमेंट बहुत अच्छा हुआ, जस्ट लाइक बिट्स पिलानी हो गया। हाँ स्टूडेंट्स, क्योंकि ये आईसीटी जो कोर्स है ये बीटेक का ये कम जगह अवेलेबल है और इसको ज़्यादातर टेलीकम्युनिकेशन में जो अभी फोर जी फाइव जी देख रहे हो उसमें आता है। तो आपको जितने भी टेलीकम्युनिकेशन के कंपनीज है उसमें बहुत ही अच्छे पैकेज दिए जाते हैं, इसीलिए इस कॉलेज का एवरेज प्लेसमेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें जो इंटेक है वो बहुत ही कम है, ज़्यादा इंटेक नहीं है, लगभग साढ़े तीन सौ इंटेक है टोटल स्टूडेंट्स पढ़ सकते हैं। तो क्या हुआ, क्राउड कम हुआ। अगर कंपनीज लगभग 198 कंपनीज आई है प्लेसमेंट के लिए, तो सोचो <laughs> मतलब बहुत ही ज़्यादा हो गया कंपनीज का विजिट। तो इसीलिए क्या है कि इसका डिमांड और इसका प्लेसमेंट, एवरेज प्लेसमेंट बहुत ही ज़्यादा है। अगर आपको इस कॉलेज में एडमिशन मिल जाए तो बड़े आराम से ले सकते हो। स्टूडेंट एक और बात कर लेते हैं फीस के बारे में कि कॉलेज का सर फीस कितना है। पर ईयर फीस है स्टूडेंट टू लाख टेन थाउजेंड, दो लाख दस हज़ार रुपया पर ईयर फीस है। और हॉस्टल को अगर फूडिंग लॉजिंग मिला दोगे तो वन लाख रुपीज लगभग आएगा। तो मान लो तीन लाख रुपीज में हो जाएगा पढ़ाई, और three into four twelve lakh rupees, तो ट्वेल्व बारह लाख में अगर पूरा कंप्लीट हो जाएगा एक प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन और स्टडी, तो अच्छी बात है, क्योंकि कॉलेज का रेपुटेशन भी बहुत ज़्यादा है। अगर धीरू भाई से पढ़ते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। तो फॉर्म सबसे पहले अप्लाई, अप्लाई कर देना है, फिफ्टीन सितंबर से पहले फॉर्म अप्लाई कर देना है। हाँ, और इसका जो नोटेबल एलुमनाई है वो भी बहुत अच्छे अच्छे हैं। कुछ नोटेबल एलुमनाई का मैं आपको बता देता हूँ नाम। नंदन पारिक सर है जो अभी वर्किंग कर रहे हैं करेंटली सैप इंडिया में एज ए डेवलपर के रूप में। ये बहुत ही अच्छी कंपनीज है, यहाँ पे काम कर रहे हैं। उसके बाद त्रिपाठी सर है, उनका अभी बहुत सारे कंपनीज में काम किए हैं, इवन माइक्रोसॉफ्ट में और ओरेकल में, तो ये रिसर्च वर्क कर रहे हैं उसमें, तो उनका नोटेबल एलुमनाई भी बहुत अच्छा है और एलुमनाई का नेटवर्क भी बहुत अच्छा है, तो आपको सपोर्ट मिलेगा। सबसे पहला तो सपोर्ट मिल जाएगा धीरू भाई अंबानी का, तो इसीलिए कोई दिक्कत नहीं है कॉलेज में, एकदम मजे से पढ़ो। और एडमिशन मिल रहा है स्टूडेंट तो दौड़ के एडमिशन लो, इसमें एकदम हेजिटेशन नहीं करना है। और जो इधर उधर के कॉलेज में लगे हो पहले अच्छे कॉलेज के लिए ट्राई करो। चलो स्टूडेंट्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.